नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्थान सरकार द्वारा श्रमिक कार्ड पर दी जाने वाली छात्रवृत्ति के बारे में, स्कॉलरशिप के बारे में। दोस्तों, हाल ही में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा घोषणा की गई थी कि जो श्रमिक कार्ड धारक हैं, यानी कि राजस्थान में जितने भी श्रमिक कार्ड धारक हैं, उनके बच्चों को ये जो स्कॉलरशिप है, छात्रवृत्ति है, वो दी जाएगी। दोस्तों, इस वीडियो में आपको यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ कि श्रमिक कार्ड पर मिलने वाली छात्रवृत्ति है जो किन किन को यहाँ पर मिलेगी, यानी कि किस कक्षा से लेकर आपको कॉलेज के किन ईयर तक है जो आपको कैसे स्कॉलरशिप मिलेगी, साथ ही इसकी जो पात्रता है वो क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट है जो आपको फॉर्म भरते टाइम लगाने होंगे, साथ ही इस छात्रवृत्ति में आपको कितने रुपए है वो मिलने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों जो इसका फॉर्म है वो आप कैसे और कहाँ से भर सकते हैं। तो अगर आप श्रमिक कार्ड से रुपये पैंतीस हज़ार तक की छात्रवृत्ति लेना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में आपको कंप्लीट डिटेल मिलने वाली है। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक पूरा देखना है, क्योंकि अगर आप आधा अधूरी वीडियो देखते हो तो आपको पूरी जानकारी नहीं मिलेगी और उसके बाद में दोस्तों आपको है जो समस्या आ सकती है। तो चलिए बिना टाइम खराब किए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ये स्कॉलरशिप आपको राजस्थान श्रमिक विभाग यानी कि जो लेबर डिपार्टमेंट है, राजस्थान श्रमिक भवन निर्माण विभाग, कौशल विभाग द्वारा है जो आपको ये स्कॉलरशिप दी जाएगी। और दोस्तों ये आठ हज़ार रुपये से लेकर पैंतीस हज़ार रुपये तक है जो आपको मिलने वाली है। अब दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि किन किन क्लास के स्टूडेंट को है जो कितनी स्कॉलरशिप दी जाएगी। यानी कि दोस्तों ये जो स्कॉलरशिप है स्कूल के साथ साथ जो कॉलेज के स्टूडेंट है उनको भी यहाँ पर स्कॉलरशिप दी जाती है। तो इसके बारे में दोस्तों कंप्लीट डिटेल बताने वाला हूँ, प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक कंप्लीट देखना है। यहाँ पर दोस्तों सरकार पहले से छात्रवृत्ति की दो योजना चला रही है, जैसा कि आप सब लोगों को पता है, उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति और दूसरा यहाँ पर मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा छात्रवृत्ति। लेकिन दोस्तों ये जो छात्रवृत्ति है वो श्रमिकों के यानी जो मजदूर हैं उनके बच्चों को छात्रवृत्ति की सहायता से उच्च शिक्षा मिल सके। तो जिन लोगों के पास श्रमिक कार्ड बने हुए हैं वो बहुत ही आसान तरीके से, आसान प्रोसेस है जो अपने बच्चों के लिए इस छात्रवृत्ति में आवेदन कर सकते हैं। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट उनको है जो ये स्कॉलरशिप मिलेगी। तो चलिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पर एक टेबल के माध्यम से बता देता हूँ, समझा देता हूँ कि किस किस कक्षा के बच्चों को ये कितनी स्कॉलरशिप है वो मिलने वाली है। तो जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कक्षा दी गई ऊपर में, उसके बाद में दोस्तों ये राशि है जो मेल यानी कि जो स्टूडेंट है, बॉयज़ है, उनके लिए है। और जो थर्ड वाला कॉलम है दोस्तों वो राशि है यहाँ पर दोस्तों गर्ल्स और जो स्पेशल कैटेगरी है यानी कि जो फिजिकल हैंडीकैप वगैरह हैं उनके लिए। तो यहाँ पर दोस्तों कक्षा और स्टूडेंट के लिए राशि यानी कि बॉयज़ के लिए और गर्ल्स या स्पेशल कैटेगरी के लिए। तो दोस्तों कक्षा यहाँ पर आपको दिखा दे, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कक्षा छठी से लेकर आठवीं तक यहाँ पर दोस्तों जो बॉयज़ यानी कि जो बॉयज़ स्टूडेंट हैं उनको चाहे वो किसी भी कैटेगरी से हो, S C, S T, O B C, general किसी भी कैटेगरी से, और इसके अलावा दोस्तों भले ही वो प्राइवेट स्कूल से पढ़ रहे हो या फिर है जो सरकारी स्कूल से, तो उनको दोस्तों यहाँ पर आठ हज़ार रुपये मिलेंगे कक्षा छः से लेकर आठवीं तक। और अगर कोई गर्ल्स इसमें आवेदन करती है या फिर जो फिजिकल हैंडीकैप है, विकलांग वगैरह हैं, वो गर्ल्स आवेदन करती है तो दोस्तों उनको है जो नौ हज़ार रुपये दिए जाएंगे कक्षा छः से आठवीं तक की छात्राओं को। इसके अलावा आगे देखते हैं कक्षा नौवीं से लेकर बारहवीं तक दोस्तों यहाँ पर नौ हज़ार रुपये दिए जाते हैं बॉयज़ को, और जो गर्ल्स और स्पेशल कैटेगरी है उनको यहाँ पर है जो दस हज़ार रुपये मिलते हैं। इसके अलावा आगे देखते हैं यहाँ पर दोस्तों ग्रेजुएशन यानी कि अगर आप कॉलेज कर रहे हैं B A, B S C, B com, तो यहाँ पर आपको है जो तेरह हज़ार रुपये बॉयज़ को दिए जाते हैं और जो पंद्रह हज़ार रुपये वो गर्ल्स को और जो फिजिकल कैटेगरी है उनको दिए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर दोस्तों एक और कैटेगरी ऐड की गई है प्रोफेशनल ग्रेजुएशन, ठीक है। यहाँ पर अगर आप प्रोफेशनल ग्रेजुएशन करते हैं तो यहाँ पर बॉयज़ को अठारह हज़ार रुपये दिए जाएंगे और जो गर्ल्स और फिजिकल कैटेगरी वाले हैं उनको बीस हज़ार रुपये है जो स्कॉलरशिप ये दी जाएगी। बात करते हैं आगे दोस्तों जिनके पास डिप्लोमा है यानी कि जो डिप्लोमा कोर्स कर रहे हैं सर्टिफिकेट के लिए, उनके उनको यहाँ पर दोस्तों बॉयज़ को पंद्रह हज़ार रुपये और जो गर्ल्स और फिजिकल कैटेगरी है उनको यहाँ पर है जो सत्रह हज़ार रुपये दिए जाएंगे। बात करते हैं दोस्तों पोस्ट ग्रेजुएशन की, तो यहाँ पर बॉयज़ को तेईस हज़ार रुपये और जो गर्ल्स और फिजिकल कैटेगरी उनको यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपये। तो दोस्तों एक बार आप है जो यहाँ पर टेबल को दोबारा से देख सकते हैं, कक्षा छठी से आठवीं तक आठ हज़ार रुपये बॉयज़ को, नौ हज़ार रुपये गर्ल्स को। तो आप पूरा इसको है जो वीडियो को पॉज करके आसानी से इसको देखकर समझ सकते हैं कि आप कौन सी क्लास में आते हैं, कौन सा कोर्स कर रहे हैं और आपको है जो कितनी स्कॉलरशिप मिलने वाली है। उसके बाद है जो आप आवेदन में जो आपकी क्लास कैटेगरी है वो आप है जो वहाँ पर सेलेक्ट करना है, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि श्रमिक कार्ड छात्रवृत्ति में आवेदन करने के लिए जो पात्रता यानी कि जो एलिजिबिलिटी है वो क्या है, साथ ही इसमें जो डॉक्यूमेंट है वो कौन कौन से लगने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर पात्रता की बात करें तो दोस्तों, तो यहाँ पर दोस्तों आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपके पास जो श्रमिक विभाग द्वारा जारी श्रमिक कार्ड होना चाहिए। साथ ही दोस्तों आपके पास जो आय आय प्रमाण पत्र होना चाहिए जिसमें कि आपकी जो इनकम लिमिट है, आय है, वो परिवार की वार्षिक आय एक लाख बीस हज़ार रुपये से कम होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा जो भी स्टूडेंट आवेदन कर रहा है वो आवेदन है जो नियमित यानी कि रेगुलर पढ़ाई करते हुए होना चाहिए, ठीक है। और किसी भी इसके अलावा दोस्तों किसी भी अन्य छात्रवृत्ति का आपने लाभ नहीं लिया हुआ होना चाहिए, वो आपको वहाँ पर है जो एक सर्टिफिकेट लगाना होगा, वो मैं आगे आपको है जो दिखाने वाला हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों डॉक्यूमेंट की बात कर लेते हैं।
तो यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि आपके पास सबसे पहले आपका आधार कार्ड होना चाहिए, साथ ही जो आपका आधार कार्ड है, आधार कार्ड में आपके मोबाइल नंबर जुड़े हुए होने चाहिए और फॉर्म भरते टाइम आपके पास वो आधार कार्ड नंबर का में जो भी मोबाइल नंबर है वो आपके पास है जो एक्टिव होना चाहिए। ठीक है, दूसरा डॉक्यूमेंट है यहाँ पर जन आधार कार्ड। दोस्तों किसी भी राजस्थान में किसी भी योजना को लाभ लेने के लिए सरकार ने जन आधार कार्ड को अनिवार्य कर दिया है, तो आपके पास जन आधार कार्ड होना चाहिए और जन आधार कार्ड में आपकी जो भी डिटेल है, यानी कि जो भी स्टूडेंट, जो भी गर्ल्स फॉर्म अप्लाई कर रही है उसकी पूरी डिटेल है, यानी कि उनका नाम, साथ ही उनका बैंक अकाउंट, साथ ही उनका डेट ऑफ बर्थ, उनका मोबाइल नंबर, वो सारा कुछ है जो जन आधार कार्ड में अपडेट होना चाहिए। अगर नहीं है तो आप नज़दीकी किसी भी ई मित्र पर जाकर उसको अपडेट करवा सकते हैं। अगला डॉक्यूमेंट है यहाँ पर जो कि महत्वपूर्ण है, श्रमिक कार्ड। यानी कि दोस्तों जो श्रमिक विभाग द्वारा जारी किया गया जो श्रमिक कार्ड है वो आपके पास है जो तीसरा डॉक्यूमेंट होना चाहिए। चौथे डॉक्यूमेंट की बात करें तो जैसा कि मैंने ऊपर पॉइंट बताया था कि आपके पास आय प्रमाण पत्र होना चाहिए परिवार का वार्षिक आय वाला, और उसमें जो इनकम लिमिट है वो एक लाख बीस हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अगला डॉक्यूमेंट है दोस्तों यहाँ पर राशन कार्ड, यानी कि आपके पास राशन कार्ड होना चाहिए, चाहे वो किसी भी कैटेगरी का हो, बीपीएल हो या फिर एपीएल हो या फिर स्टेट बीपीएल हो। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों आपको एक और डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी, वो है स्कूल का प्रमाण पत्र, यानी कि आप जिस भी स्कूल में आप पढ़ाई कर रहे हैं या फिर मान लो आप कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं तो वहाँ का जो आपको सर्टिफिकेट है जो लगाना पड़ेगा उस फॉर्म के साथ में। ठीक है दोस्तों, आप डॉक्यूमेंट दोबारा देख सकते हैं। इसके अलावा आप अपने जन आधार कार्ड को अनिवार्य रूप से अपडेट करवा लें, नहीं तो आपको है जो स्कॉलरशिप है जो नहीं मिलेगी। ठीक है, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है जन आधार कार्ड में आपको दोबारा से बता देता हूँ कौन कौन से डॉक्यूमेंट है जो आपको अपडेट करने हैं। यानी कि मान लो आपके परिवार का जन आधार कार्ड है, आपका उसमें नाम जुड़ा हुआ है, तो जैसे आप ई मित्र पर जाएंगे वहाँ पर आपका जन आधार कार्ड ओपन होगा और ओपन होते ही दोस्तों आपका जो भी आपका सदस्य नेम है, आपका जिस भी नंबर पर नेम है, वहाँ पर आपका फॉर्म खुलेगा। उसमें दोस्तों सबसे पहले आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन, अगर मान लो आप एट्थ पास है, टेंथ है, तो वहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद में आपका मोबाइल नंबर वहाँ पर डालना है, साथ में आपका अगर बैंक अकाउंट ओपन है तो वहाँ पर बैंक डिटेल डालनी है। इसके अलावा आपकी कैटेगरी डालनी है वहाँ पर, और आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो वहाँ पर एंटर करना है। और अगर आपके पास जाति प्रमाण पत्र मूल निवास बने हुए हैं तो वहाँ पर है जो ऑफलाइन सीडिंग में जाकर वो अपडेट करना है। ये डॉक्यूमेंट आपको ज़रूरी है जन आधार कार्ड में अपडेट करना, तभी दोस्तों आपको है जो ये लाभ मिल पाएगा। अब मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि जब भी इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होंगे तब दोस्तों मैं इसका है जो कंप्लीट डिटेल में एक अलग से वीडियो लेकर आ जाऊंगा कि कैसे आप है जो श्रमिक कार्ड के जरिए घर बैठे है जो ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। बिल्कुल आपको आठ हज़ार रुपये से लेकर पैंतीस हज़ार रुपये तक की स्कॉलरशिप है वो मिलने वाली है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। जानकारी अच्छी लगी हो तो एक लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो फॉर्म भरने का वीडियो वो मैं जल्दी लेकर आ जाऊँ और उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thanks for watching.